महिलाएं आज किसी से कम नहीं, चाहे वे सरकारी विभाग हो या कॉर्प्रेट ओफिस, हर जगे वे आगे बढ़ रही हैं। पुलीस विभाग में भी महिलाएं अपनी जिम्मेदारी पूरी हिम्मत से निभा रही हैं। इस कड़ी में एक पुलीस अफसर का नाम सबसे उपर है। पुली की और एक बार फिर 2014 में MPPSC की परिक्षा पास की। आज वेह जबलपूर में एक साइस सब इंस्पेक्टर के रूप में काम कर रही है। प्रशासनिक सेवा में आने का जैसे सभी का ये टाइग लाइन ही रहता है कि हमारा बच्पन का सपना था कि हम प्रशासनिक सेवा में आए। मैं ये नहीं सोचा था कि मैं आपकारी विभाग में ही आऊँगी। मद्यप्रदेश लोग सेवा आयोग की परिक्षा मैंने दी जिसमें 2014 में में मेरा सेलेक्षन आपकारी उपने रिक्षक के पत्पे हुआ। और इसके साथ ही मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि 36 लोग सेवा आयोग में मेरा DSP के पत्पे भी चैयन हुआ था पर चुकि मैं 18 दिन चोटी हो गई थी तो इस वज़े से मुझे सेलेक्षन नहीं मिला। तो एक जो टीस थी वर्दी ना पहन पाने की वो मैंने इस नौकरी में आके पूरी की हैं और मुझे बहुत ही गर्व है कि मैं खाकी पहन पा रही है। बेसिकली हम चत्तिसगर के विलासपूर जिलेके रहने वाले हैं और मेरी मम्मी हाउस वाइफ हैं मेरे पापा भी नहीं हैं मेरे दो भाई हैं और मैं यहां पर पदस्थ हूँ 2014 मेरा एजूकेशन में बर्जिस इंग्लिश हाय से केंडरी स्कूल से अपना 12th पास किया है। जिलाओं के दो रूप होते हैं जितना मैं जानती हूँ personally एक यह किसी महिला को घर में देखेंगे ताभ वह बहुत ही अलग होती है और जब आक उसको और ड़र जैसिंगर कुछ चीज लगती नहीं है और आपने आपी डर जैसी कुछ चीज लगती नहीं और आपने ही जो किमभरा रहता है मिशित रूप से मैंने कई बड़ी कारेवाहियों को अंजाम दिया है मैंने आधी रात को तीम साड़े तीन बजी अपनी टीम के साथ मैंने एक हाईवा जिसमें नब्बे पेटी दारू थी जब 2019 के चुनाव थे उस समया चार सहिता के दौरान पकड़ा है उसके अलावा मैंने दो-दो-तीन-तीन गार्डियां भी पकड़ी है एक्सिदेंटल गार्डियां पकड़ी है मुलजिम जो अल्रीडी पीडित था उसको अस्पताल पहुँचाया है और ये most of the कारेवाहिया मेरी रात को हुई है निश्यत्रूप से जोखिम तो रहता है पर एक बार पद में आने के बाद और एक बार पावर मिलने के बाद वो चीज़े गौन हो जाती है इसमें मेरे साथ-साथ मेरी टीम को भी पूरा क्रेडिट जाता है जिन्होंने हर पल मुझे सपोर्ट किया है अगर मेरी टीम नहीं होती तो निश्यत्रूप से मुझे भी एक महिला होने के नातिर डर लगता कि मैं कैसे जाओ रात को पर जबी भी मुझे रात में जरूरत पढ़ती दिन में जरूरत पढ़ती मेरी टीम हमेशा मेरे साथ खड़ी रही है और मुझे उम्मीद है कि आगे भी खड़ी रहेगी टीम के भरोसे ही मैं निकल पाती हूँ बहुत रात को बाहर और इन कारवाहियों को एंजाम दे पाती हूँ मेरे मन में यही रहता है कि जो होगा देखा जाएगा अगर सामने कुछ गलत होते दिख रहा है मुझे कारवाही करनी है तो मैं कारवाही करोंगी देखे एक महिला होने के तोर पे मुझे कभी भी कोई भी कठिनाईयों का सामना नहीं करना पड़ा यहां मैं जरूर मेंशन करना चाहूँगी कि मैं दो बच्चों की मा हूँ मेरी बड़ी बेटी पाथ साल की है और छोटी बेटी तीन साल की है और मैं उनको घर पे छोड़के आती हूँ चाहे रात हो चाहे दिन हो मैं काम करती हूँ पस एक मन में थोड़ा कहीं खलिश रहती कि बच्चे घर में अकेले होंगे उसके अलाबा मुझे कभी किसी भी प्रकार की कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ा है आप अगर ठान ले तो आप दोनों काम एक साथ कर सकते हैं मैं एक पत्नी हूँ, एक मा हूँ, मैं घर में सुभा से उठते हूँ, अपने बच्चे को स्कूल भेजते हूँ, घर का काम निपताते हूँ, उसके बाद मैं ड्यूटी चली आते हूँ फिर जब मैं रात को घर जाते हूं तो फिर मेरी घर के ड्यूटी शुरू हो जाती है, मेरे हस्बेंट बहुत कोपरेटिव है, बहुत सपोर्टिव है, तो वो भी मेरा साथ देते हैं, तो घर में पती-पत्नी दोनों अगर तालमेल से काम करें और प्रोफेशनल और परसनल ल लोकले दिन के लिए जबलपूर से भरत दिवारी की रिपोर्ट